यह स्मार्टफोन्स और स्मार्टफोन कैमराज में पिछले 10 सालों में क्या development हुई है, क्या innovation आई है पर स्मार्टफोन कैमराज के feature समझने में कभी कभी confusion हो जाती है, यह मेगापिक्सल क्या है, अगर जादा मेगापिक्सल हो, तो क्या better picture आती है, कितने मेगापिक्सल होने चाहिए, यह कितने कैमराज होने चाहिए, यह wide angle क्या है, टेली photo क्या है हेलो दोस्तों मेरा नाम है राजीब माकनी और आज मैं आपको स्मार्टफोन कैमराज के सारे features के बारे सब कुछ बताने वाला हूँ तो अगर आपको भी मेरी तरह video shoot करना या reels बनाना बहुत पसंद है, तो जरूर ध्यान से देखें बात शुरू करते हैं Megapixels के साथ, हर photo या video Megapixels के साथ ही चुड़ता है, आप सोचें जैसे कि एक puzzle है, आप puzzle को जो है एक के साथ दूसरे को जोड़ेंगे और आपकी picture जो है बिलकुल perfect आ जाएगी जितने जादा Megapixels यानि के उतनी जादा picture detail, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जादा Megapixels से image quality बहुत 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 हो जाती है आजकल स्मार्टफोन में image processing technique आ गए है, artificial intelligence आ गया है, ये सब आपका camera phone यूज़ करता है जिसकी वज़े से camera Megapixels important है, लेकिन only up to a certain point अगर आप एक photography enthusiast हैं और आपकी photographs edit करते हैं तो फिर Megapixels बहुत जरूरी हो जाते हैं अब बात करते हैं multi camera setup के बारे में, आजकल के phone single, dual से लेकर quad camera setup के साथ आते हैं और हर lens का अपना कुछ न कुछ use होता है, एक ultra wide angle lens आपको देता है broader view of a scene यानि कि normal lens अगर इतना दिखाएगा, तो ultra wide आपको इतना दिखाएगा, ये perfect है for landscape photography या group photographs के लिए सारे smartphones आजकल digital zoom के साथ तो आते ही हैं, लेकिन कुछ आते हैं telephoto lens के साथ, इसमें जो zoom है, वो optical हो जाता है, यानि कि it gives you much much better quality और अगर आप एक serial selfie taker है, तो आपको ध्यान देना चाहिए selfie camera पे, आपके selfies के लिए lens की megapixel, lens quality, ये सब जो है बहुत dependent है और आखिर में optical image stabilization यानि के OIS, इस feature के साथ आपका camera जो है बहुत steady हो जाता है, camera की जो shakinis है, वो reduce करने में ये बहुत help करता है Mobile camera आपके smartphone के सबसे important features में से एक है, इसलिए phone manufacturers camera और भी बहतर बनाने के लिए features add करते रहते हैं I hope आपको ये video पसंद आया और आपको अगले camera phone select करने में आसानी होगी